मैं हूं आपकी Host Mehnaz Javed और आप देख रहे हैं Sanjha Pakistan. Sanjha Pakistan नाम है एक सोच, एक विजन और एक जद्दोजहद का। नाज़रीन, Sanjha Pakistan Season 1 की तरह इस सीज़न में भी आप जान पाएंगे मसीही औरत का अंदाज़ क़यादत। Sanjha Pakistan के इस प्रोग्राम में मैं कोशिश करूँगी आपको दिखाने की एक मसीही औरत की मेहनत, उसकी काविशों और उसकी जद्दोजहद के बारे में। आज की हमारी मेहमान ख़ातून बाय प्रोफेशन एक एजुकेशनिस्ट हैं और लाइट फॉर the Nations की फाउंडर हैं। आइए आप आपको उनसे मिलवाते हैं और उनके बारे में उन्हीं से जानते हैं। जी नरगिस, Sanjha Pakistan के स्टेज पर आपको खुश आमदीद।
Thank you so much और thank you so much for giving me this opportunity. आज इस मौके के लिए मैं आपकी बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि मैं इतने सारे लोगों के साथ बात कर सकती हूँ।
जी नरगिस, जैसे कि आपके बारे में मैंने अपने नाज़रीन को बताया कि आप बाय प्रोफेशन एजुकेशनिस्ट हैं और एक ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडर भी हैं, तो जब मैं आपके बारे में पढ़ रही थी तो काफ़ी कुछ लंबा चौड़ा जो था वो आपका इंट्रोडक्शन था। तो मैं चाहूँगी मेरे नाज़रीन को आप अपने काम के बारे में, अपनी एजुकेशन के बारे में ख़ुद ही जो है वो अपने बारे में इनको तफसील से बताएं।
जब हम स्ट्रगल्स की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि हर एक बेटी, हर एक बहन, हर एक माँ और हर औरत जो है वो स्ट्रगल तो करती है, लेकिन कुछ स्ट्रगल्स ऐसी होती हैं जिनकी वजह से ज़िंदगियाँ तब्दील होती हैं। और मुझे लगता है कि उसमें से बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो शायद अपने बारे में किसी को बताती भी नहीं हैं कि उनकी वजह से कितनी तब्दीलियाँ आई, कितनी ज़िंदगियाँ चेंज हुई। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपनी प्यारी बहन के लिए जिसने ये मौका दिया कि मैं आप लोगों के साथ बात कर सकूँ कि मैं भी स्ट्रगल कर रही हूँ और मेरे लिए भी किसी ने स्ट्रगल की थी। और जब मैंने मैट्रिक किया तो मेरी मदर ने, मेरी फुफ्फो ने मेरे लिए स्टैंड लिया और उन्होंने कहा कि आगे पढ़ना है। और जो गांव था जहाँ पे मैं रहती थी और जो फैमिली स्ट्रक्चर था उसमें इजाज़त नहीं थी कि लड़कियां जो हैं वो आगे पढ़ सकें। तो ये पहला स्टैंड था, पहली स्ट्रगल जो मेरी माँ ने, मेरी फुफ्फो ने मेरे लिए की कि मुझे एजुकेशन, हायर एजुकेशन के लिए घर से निकाला और फिर मैं हॉस्टल में रह के मैंने आगे स्टडीज़ की। जब ग्रेजुएशन की तो फिर मैंने सेमिनरी की तीन साल के लिए, गुजरांवाला सेमिनरी से तीन साल पढ़ा और जैसे पादरी साहिबान पढ़ के आते हैं ऐसे ही मैंने भी तीन साल की स्टडी की। और फिर उसके बाद शादी हो गई और शादी के बाद मेरे शौहर ने, मेरे हस्बैंड ने मेरी बहुत हेल्प की क्योंकि मैं सिर्फ ग्रेजुएट थी, बीए किया हुआ था जब शादी हुई थी। तो उसके बाद फिर उन्होंने मुझे दो एम एज़ भी करवाए और एम ए इस्लामियात और एम ए एजुकेशन, उसके बाद M A M Phil education leadership and management किया और अभी P H D education leadership and management कर रही हूँ। तो कभी कभी आप स्ट्रगल करते हैं और कभी कभी कोई आपके लिए स्ट्रगल करता है। इसमें आपका शौहर, आपका भाई, आपका बाप, आपकी फैमिली मेम्बर्स, आपके बहुत सारे उसातिज़ा आपकी मदद करते हैं और मैं उन सब की मेहनत के बाद आज आपके सामने बैठी हूँ। फिर उसके बाद जब मेरी ये मेरी अपनी डेवलपमेंट की बात है और ये मेरी अपनी स्टडीज़ की बात है, लेकिन फिर खुदा ने मुझे इस्तेमाल किया, मुझे चुना कि 2014 में मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश की और उसके बाद से मैं ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए और बहुत सारे लोगों के लिए जो है वो एक सोर्स ऑफ सपोर्ट बन गई हूँ और खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है।
जी बिल्कुल नरगिस, बहुत अच्छी बात आपने की है कि हर ख़ातून बेटी या बहन जो है वो अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रही है। तो जैसे आपने बताया कि आपकी मदर ने, आपकी फुफ्फो ने आपके लिए स्टैंड लिया, तो जब यकीनन उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को जो है वो फेस किया होगा जब उन्होंने आपके लिए जो है वो स्टैंड लिया, आपके साथ खड़ी हुई, तो कैसा बाकी सबका कैसा आपके लिए बिहेवियर था? या उसके बाद जैसे आप सेमिनरी का आप कह रहे हैं कि आपने सेमिनरी की, तो अब तो नहीं, जिस वक्त में आपने सेमिनरी की होगी तो ये ट्रेंड मेरा ख्याल है ख़वातीन के लिए नहीं था कि मेल हज़रात जो हैं वो मर्द हज़रात वही जाते हैं इस तरफ, पास्टर्स बनते हैं, और मेरा ख्याल है कि चर्च लीडरशिप में मोस्टली वो समझते हैं कि सिर्फ मेल ही जो हैं वो लीडर्स, चर्च लीडर्स हो सकते हैं। तो ये सारी अपनी जर्नी के बारे में ज़रा बताएं कि किस तरीके से फैमिली की कैसे, किस तरीके का उनका आपके साथ बिहेवियर था, उसके बाद जब आपने सेमिनरी ज्वाइन की तो चर्च का या अपनी सोसाइटी का क्या आपके बारे में रद्द अमल था या उनकी सपोर्ट कैसी रही आपके साथ?
सबसे पहले जब कहना चाहिए कि जब खुदावंद ने मुझे चुना तो मैं हॉस्टल में थी और ओ एम टीम की बाजियाँ हमारे पास आती थी और वो हमें सिखाती थी कि खुदा हमसे कितना प्यार करता है, बेटियों से, औरतों से खुदा कितना प्यार करता है। तो मैंने उनकी वजह से खुदा को जानना शुरू किया और फिर समर वेकेशन हो गई, छुट्टियाँ हो गई और हम लोग घर चले गए। और जब घर गई तो 2001 अगस्त का महीना था और मेरा भाई जो उस दिन उसकी बर्थडे भी थी तो उसको बाहर से कुछ लोग उठा कर घर लेके आए और जब उसको घर लेके आए तो वो नीम मुर्दा सा हालत थी उसकी, तो उसको फ़ौरन हॉस्पिटल लाहौर लाए गए लाया गया। और तीसरा दिन था और मैंने कहा कि अगर आज कोई आके कहे कि आ, मेरा भाई ठीक है तो मैं मान जाऊंगी कि खुदा है। और तीसरा दिन था और मेरे अब्बू घर आए और बहुत परेशान और उदास सा चेहरा था और गर्मी से बेहाल थे और आके बैठे और मुझे कहते हैं नरगिस मुझे पानी दो। तो मैंने उनको पानी दिया और वो पानी पी के उन्होंने मुझे कहा कि नरगिस तुम भी कुछ खा पी लो क्योंकि तुम्हारा भाई ठीक है। और आप यकीन करें कि मैं उसी वक्त ज़मीन पे बैठी और मैंने खुदावंद को सजदा किया और मैंने कहा कि खुदावंद मैंने तुझे देख लिया है कि तू कितना बड़ा खुदा है। फिर मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी। और जब मैंने ये फैमिली में कहा कि मुझे सेमिनरी करनी है क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी है, तो ये एक नया चैलेंज था सारी फैमिली के लिए, क्योंकि मेरे दादाजी एल्डर थे चर्च के और वो कहना शुरू हो गए कि लड़कियां भी कभी पादरी बनती हैं जो तुम पादरियों की तालीम हासिल करना चाहती हो। तो मैंने कहा कि मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी है और मुझे सेमिनरी करनी है। तो सब ने बड़ी मुखालफत की, इवन कि मेरे अपने घर वाले वो ये सोचते थे कि पादरी बनने का कोई फ़ायदा नहीं है। और किसी ने रिश्तेदारों में से किसी ने कहा कि अगर इसने पादरी बन गई, इसने ऐसी पादरियों वाली तालीम हासिल कर ली तो इससे कौन शादी करेगा, क्योंकि ना तो ये स्टाफ नर्स होगी, ना ये कोई इतनी पढ़ी लिखी होगी, तो फिर इससे शादी कौन करेगा, ना ही इसकी कोई अच्छी नौकरी होगी। तो मैंने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं है कि मुझे कोई शादी मेरे से करेगा कि नहीं करेगा, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी और मैंने सेमिनरी के लिए जाना है। तो डॉक्टर मकसूद कामिल मेरे चचा हैं और उन्होंने कहा कि अगर तुमने वाकई ये फ़ैसला किया है तो आ जाओ सेमिनरी, करो सेमिनरी। तो बहुत सारे लोग हंस रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे और मुझे बातें करते थे कि सेमिनरी करन दा तैनू की फ़ायदा होएगा। तो ये अजीब अजीब जुमले थे जो मैं सुन रही थी। लेकिन तीन साल जब मैं सेमिनरी करने के लिए उधर रह रही थी तो क्लास फेलोज़ भी ये कहते थे कि ऐसा करो किसी पादरी से शादी कर लो तो खिदमत हो जाएगी। तो मैंने कहा कि नहीं, मुझे खुदावंद ने चुना है और मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी है और मैं पीछे नहीं हटूँगी। और फिर क्या होता है कि जब तीन साल सेमिनरी में हर साल फ़र्स्ट पोजीशन लेती थी तो कोई उधर से बातें करता था, कोई उधर से बातें करता था कि जितनी मर्ज़ी पोजीशंस ले ले, फ्यूचर तुम्हारा कोई नहीं है, पादरी बनने का ना तुम पादरी बन सकती हो ना ही और तुमने सेमिनरी करने का तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होना। तो जब मैं सेमिनरी करके बाहर आई तो शादी हो गई, लेकिन इसके बावजूद शादी से मेरी ज़िंदगी का एंड नहीं हुआ था। उसके बाद मेरी एक नई बिगनिंग हो रही थी, नया नई शुरुआत हो रही थी। और फिर अभी मैं ब्रदरन इंस्टीट्यूशन में बाइबल टीचर हूँ और उनके पादरी साहिबान को पढ़ाती हूँ। एफ जी ए वाले मुझे मौका देते हैं, उनके पास जाती हूँ। प्रेसबिटेरियन चर्चेज़ में खिदमत करती हूँ। लाहौर डायसिस में मेरे हस्बैंड की जॉब थी एज अ पादरी, उनके साथ मैंने खिदमत की। अभी भी मैं इतने सेमिनार्स पे टिल्टी में जो है मैं as a facilitator, as a faculty member काम कर रही हूँ। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए बता रही हूँ कि अगर खुदा आपको चुनता है तो आपके लिए रास्ते भी बनाता है, और ऐसा नहीं हो सकता कि अगर आप खिदमत में आते हैं तो कोई आपको रोक देगा, कोई नहीं रोक सकता। आपको एक स्ट्रगल है, एक जंग है, एक पहाड़ है, लेकिन उस पहाड़ से आप सोच सकते हैं कि चश्मे निकलते हैं, और जब पहाड़ से चश्मे निकलते हैं तो वो सीना चीर के आते हैं। तो ये एक जंग तो ज़रूर है, लेकिन हिम्मत नहीं हारनी है, कोशिश तो करनी है।
जी बिल्कुल, बहुत ही जो है खूबसूरत स्ट्रगल है आपकी, बहुत ही इंस्पायरिंग भी है। जी नाजरीन, हमारा ईमान है कि हमारा खुदावंद बहुत बड़ा है, वो नामुमकिनात का खुदावंद है। तो नरगिस, जैसे आप ये बता रहे हैं कि आपने किस तरीके से आपने सेमिनरी ज्वाइन की, तो मैं यकीनन अपने नाजरीन से कहना चाहूँगी कि ख़ातून जो है या ख़वातीन जो हैं वो हर लीडरशिप रोल में बेहतरीन लीडर साबित होती हैं। तो जैसे बाकी सारे अदारों में, बाकी सारे इंस्टीट्यूट्स में औरत अपना बेहतरीन किरदार अदा करती है, इसी तरीके से चर्च लीडर भी अगर एक ख़ातून है तो वो अपना किरदार बेहतर तरीके से अदा करती है। क्योंकि हम बाइबल में देखते हैं बहुत सारी ऐसी हमारे हमारे लिए रोल मॉडल ख़वातीन गुजरी हैं। पूरी बाइबल जो है वो भरी हुई है ऐसे किरदारों से जिनसे हम कह सकते हैं कि एक ख़ातून जो है वो अच्छी चर्च लीडर साबित हो सकती है। तो नरगिस, किस तरीके से जब आपने लाइट फॉर the nation को स्टार्ट किया तो ऐसी क्या बात थी, या जब ख़वातीन के लिए आपने काम शुरू किया या जैसे आप बता रहे थे कि आप भट्टा मज़दूरों के लिए काम करती हैं, तो क्या आपका इन लोगों से मिलना हुआ था या किस तरीके से आप इस तरफ आईं कि आपने इन लोगों के लिए काम करना शुरू किया?
सबसे पहले तो मेरी अपनी लाइफ मेरे लिए एक चैलेंज था, क्योंकि मुझे पता था कि जब मैं पढ़ रही थी तो फ़ीस देना कितना मुश्किल था, और मैंने कपड़े भी सिए और मैं बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती थी, तो मैं अपनी फ़ीस इस तरह से मैनेज करती थी। तो फिर मुझे लगा कि ये एक बड़ी रुकावट है, अगर एक लड़की के पास अपने हाथ में हुनर नहीं है, स्किल नहीं है, तो वो ना ख़ुद को संभाल सकती है ना अपने ख़ानदान को संभाल सकती है। तो फिर मैंने ये किया कि हमने एक सिलाई सेंटर से स्टार्ट लिया था कि एक जगह पे हमने कुछ लड़कियों को, पंद्रह बीस लड़कियां थीं जिनके साथ सिलाई सेंटर का काम शुरू किया। तो उन गर्ल्स ने जब सिलाई सीखी तो उसमें से चार पांच ऐसी लड़कियां थीं जिन्होंने अपनी तालीम उस उस कपड़े सीने से, कपड़े सी कर वो अपनी अपनी तालीम कर रही थी पूरी, क्योंकि मैंने उनको अपनी लाइफ बताई थी कि मैं कपड़े सीती थी और कपड़े सी कर अपनी फ़ीस देती थी। तो फिर इस तरह से ये एक स्टार्ट था, स्मॉल, छोटा सा छोटा सा आगाज़ था। फिर उसके बाद जो है काम बढ़ता गया और फिर जब हम भट्टों पे जाते थे राशन देने के लिए या लोगों के साथ बात करने के लिए, तो एक दफ़ा एक जगह पर गए और वहाँ पे कुछ भट्टे के लोगों ने कहा कि आप कौन से खुदा की बात कर रही हैं, खुदा अगर है तो फिर हम यहाँ कर्ज़े में क्यों पड़े हुए हैं। तो मैंने यही बात आके घर में की, मैंने कहा कि मैं मैं चाहती हूँ कि जैसे मैंने खुदावंद को देखा है ये लोग भी देखें। तो फिर हमने उस बात के लिए दुआ करना शुरू की और फिर कुछ ऐसे बहन भाई, ऐसे दोस्त मिले जिन्होंने हमें कहा कि आप हमें बताएं कि कौन से भट्टा मज़दूर हैं जिनका आप कर्ज़ अदा करना चाहते हैं। तो फिर उस तरह से एक जो एक विजन था, एक रोया थी, वो और वाज़ेह होती गई। और फिर खुदावंद ने मुझे बाइबल में से एक वर्स दी कि मैं तुम्हें कौमों के लिए नूर बनाऊंगा। तो मैंने कहा कि मैं तो लड़की हूँ, मुझे क्या नूर बनाएगा खुदा। तो मुझे ये बात अजीब लग रही थी, लेकिन बहुत दफ़ा खुदा ने ये इंश्योर करवाया कि मैं तुम्हें इस्तेमाल करना चाहता हूँ। फिर मैंने एक दिन दुआ की और मैंने फिर अगेन मैं वही कहूँगी कि मैं तो खुदा को आज़माने वाली, शायद मैं तोमा रसूल जैसी हूँ कि मैं खुदा को आज़माती थी। मैंने कहा खुदावंद अगर ये तेरा काम है, अगर तू चाहता है कि मैं लोगों के लिए काम करूँ तो फिर तो मुझे रिसोर्सेज भी दे और मैं किसी से जाकर मांगूंगी नहीं।
और यकीन करें तो ये हुआ कि फिर मैंने किसी से जाके बात नहीं की, मैंने सिर्फ खुदावंद से ही बात की थी कि मुझे इन लोगों की मदद करनी है। तो खुदा ने ऐसे लोगों को तैयार किया जिन्होंने मदद के लिए हाथ बढ़ाया और फिर उन्होंने ख़ुद कहा कि हम मदद करना चाहते हैं, कि आप बताएं कि कौन से लोगों की आप हेल्प करना चाहते हैं। तो फिर इस तरह से ये जर्नी स्टार्ट हुई और उसके बाद से 2014 से लेकर अब नौ साल हो गए हैं। एक दिन भी खुदा ने रिसोर्सेज़ की कमी होने नहीं दी है और एक दिन भी कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जिसके लिए मैंने खुदावंद से मांगा हो कि खुदावंद ये काम मैंने करना है, वो ना किया हो। दो स्कूल हैं जो भट्टा मज़दूरों के बच्चों के लिए हैं, उनको उसके ज़रिए से वो तालीम हासिल कर रहे हैं और इस तरह से इनकी ख़वातीन को हम सोइंग ट्रेनिंग्स देते हैं और जो ना सिर्फ ट्रेनिंग देते हैं बल्कि जब कंप्लीट होता है तो मशीन गिफ्ट के तौर पर देते हैं। ब्यूटिशन ट्रेनिंग सेंटर्स चला रहे हैं, जो लड़कियां ग्रेजुएट होती हैं, छः महीने का कोर्स मुकम्मल करती हैं, उनको फिर बहुत सारी चीज़ें गिफ्ट के तौर पर देते हैं कि वो अपना काम कर सकें। हमने भट्टा मज़दूरों को ना सिर्फ लोन से फ्री करवाया बल्कि हमने उनके उनको छोटे बिज़नेस भी करवाए और इस तरह से खुदावंद का ये काम बढ़ रहा है और रोज़ बरोज़ तरक्की भी कर रहा है।
जी बिल्कुल नरगिस, ऐसा ही है, जब हम खुद कुछ करना चाहते हैं तो खुदा भी हमारी मदद करता है। जब तक हम कुछ करेंगे नहीं तो खुदा ने भी जो है वो हमारे लिए रास्ते नहीं खोलने। और नाज़रीन, जैसा कि आप सुन रहे हैं नरगिस की स्ट्रगल के बारे में, नरगिस के विज़न के बारे में, और नरगिस ने ना सिर्फ खुद जो है वो मेहनत की है बल्कि जब उनको कुछ मिला तो उन्होंने खुदावंद के दिए हुए में से लोगों को भी देना शुरू किया, लोगों के लिए काम करना शुरू किया कि किस तरीके से जो लोग जो कर्ज़ों में डूबे हुए हैं या जिन लोगों के पास कुछ स्किल्स हासिल करने के लिए उनके पास ज़राए नहीं हैं, उनके पास वसाइल नहीं हैं, तो किस तरीके से नरगिस उनको जो है हेल्प आउट करती है। इसी तरीके से जब खुदावंद हमें देता है तो हमें दूसरों में बांटना चाहिए, दूसरों के साथ जो है उसको शेयर करना चाहिए। तो नरगिस, आपसे मैं अगला सवाल ये पूछना चाहूँगी कि हमारी जो क्रिश्चियन बच्चियां हैं, हमारे इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि हम क्रिश्चियन ख़वातीन की जद्दोजहद को, उनकी स्ट्रगल को, इसलिए अपनी यंग बच्चियों को, जो नौजवान बच्चियां हैं जो पढ़ रही हैं या लाइफ में कुछ आगे बढ़ना चाहती हैं, बहुत दफ़ा होता है कि हम एज ए कम्युनिटी बहुत सारी डिस्क्रिमिनेशन भी कभी स्कूल्स में, कॉलेजेस में और वर्क प्लेसेस पे जो है वो उसको फेस करते हैं, तो बहुत दफ़ा हम लोग हिम्मत हार जाते हैं। तो हम लोग जो है वो शायद हम लोगों का फेथ इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, हमारा खुदा पे ईमान जो है वो हम मतलब जो कहीं ना कहीं हम लोग पीछे हट जाते हैं। तो किस तरीके से मेरे जो नाज़रीन हैं, ख़ासकर क्रिश्चियन बच्चियां, जो नौजवान बच्चियां हैं, उनको बताएं कि एज ए क्रिश्चियन वुमेन किस तरीके से आपने इन चैलेंजेस को फेस भी किया। अगर लाइफ में यकीनन आपने भी बहुत सारे चैलेंजेस फेस किए होंगे इन सारे कामों में, जब भट्टों पे जाते हैं, इवन जो बच्चियों को आप स्किल्स देते हैं, ट्रेनिंग्स करवाते हैं, समटाइम्स हमारे पेरेंट्स हमें घरों से नहीं निकलने देते, बहुत सारे उनके जो होते हैं सोचते हैं, उनके जो बाप उनका होता है या भाई या खाविंद के ये बाहर निकलेंगी, ये होगा वो, तो किस तरीके से आप इन सारे चैलेंजेस को फेस करती हैं? तो ये ज़रा इनकी इनकरेजमेंट के लिए जो है इनको थोड़ा सा बताएं।
Thank you so much. ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हमें अपनी बच्चियों को, मैं समझती हूँ कि जब वो घर में हैं तभी से ये बताना है कि माशरे में निकलते हुए देखें, हमेशा मेरे एक उस्ताद कहते थे कि आप परिंदे जो हवा में उड़ रहे हैं आप उनको नहीं रोक सकते हैं, तो आप उनको रोक सकते हैं, वो अपने आपके सर पर घोंसला ना बना लें, मतलब वो आपके सर पे आके बैठ ना जाएं। हवा में तो परिंदे उड़ने ही हैं। और माशरे में जो कल्चर में बहुत सारी चीज़ें हैं, जो बहुत सारी बातें हैं जो जाल बिछाती हैं, जो हमें फंसाने के लिए हैं। और फिर औरत को तो लोग समझते ही ये हैं कि इससे सिर्फ जो भी है इसको सिर्फ एक कहना चाहिए जिनसी ताल्लुक़ के लिए इस्तेमाल करना है। तो ये वो चीज़ है जिसको हमें नो करना है। जब बीइंग अ गर्ल हम घर से निकलते हैं तो अपने आप को मत समझें कि आप लड़की हैं और लोग आपको देख रहे हैं और आप शर्माएं और इस तरह की बातें करें। आपको शेरनी जैसा दिल होना चाहिए, क्योंकि आप पे एतमाद किया है आपके बाप ने, आपके भाई ने, आपकी फैमिली ने। आप उस एतमाद को अपने कंधों पर लेके नहीं जा रही हैं, अपने दिल में रख के निकलें। और जब दिल में रख के निकलेंगे तो जो मर्ज़ी लोग कहें, लोगों के कहने को आप रोक नहीं सकते हैं, उनकी ज़ुबानों को रोक नहीं सकते हैं। बहुत दफ़ा ऐसे चैलेंजेस थे when I was young girl, तो there were so many challenges, बहुत सारी ऐसी बातें थी। कभी कोई लड़का आपको पसंद कर रहा होता है, कभी कोई आपको आपकी तारीफ़ कर रहा होता है, कभी आपको कहता है आप तो क्रिश्चियन नहीं लगती हैं, कुछ भी कह सकते हैं लोग। और फिर आपको ऑफ़र्स भी करते हैं कि हमारे हम आपको ये दे देंगे, वो दे देंगे। और बहुत सारे लोग आपके लिए गाड़ियों के दरवाज़े भी खोलते हैं कि आप हमारे साथ चलें, हम आपको ये करेंगे। तो याद रखें कि ये सिर्फ वक्ती अट्रैक्शंस हैं, ये सिर्फ टेम्परेरी है, ये आपके सामने सिर्फ वक्ती तौर पर चीज़ें आती हैं। बाद में जब हकीकी ज़िंदगी में आप जाते हैं तो बहुत जुल्म है, बहुत तशद्दुद है, और लोग आपको जिनसी रिश्ते के लिए इस्तेमाल करके उसके बाद टिश्यू पेपर की तरह फेंक देते हैं। तो आप अपने आप को ये बताएं कि मैं खुदावंद की बेटी हूँ, खुदावंद की शहज़ादियाँ हैं हमारी बेटियाँ। और जब शहज़ादियाँ घर से निकलती हैं तो वो अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ भी करती हैं, अपनी इज़्ज़त की हिफाजत भी करती हैं, किसी की प्लेट में जाके गिर नहीं जाती हैं। बिल्कुल नहीं इसको अपनी कमज़ोरी समझना। लड़की होना मेरे लिए इज़्ज़त की बात है, औरत होना मेरे लिए फ़ख्र की बात है। क्यों? क्योंकि अगर मैं बीइंग अ वुमन इस सोसाइटी में खड़ी हूँ तो बहुत सारे लोग मुझे देख रहे हैं और बहुत सारे लोग मुझे देख कर सोच रहे हैं कि इसको कैसे गिराना है, लेकिन क्या मैं उनके गिराने से गिर जाऊंगी? क्या मैं उनके कमज़ोर करने से कमज़ोर हो जाऊं? हरगिज़ नहीं। क्यों? क्योंकि मेरे मुझे खुदावंद का साथ मुझे मयस्सर है। खुदा अगर मेरे साथ है तो दुनिया मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। दुनिया कब बिगाड़ेगी? जब लो मैं खुद लोगों के पीछे जाऊंगी। एक दफ़ा मैंने अपने चचा से कहा, मैंने कहा कि मुझे एक लड़के ने इस इस तरह से बात की है। तो उन्होंने मुझे बड़े प्यार से कहा, उन्होंने कहा कि लड़का क्या कहता है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क तब पड़ेगा जब आप उसको कुछ कहेंगी, तो आपको क्या कहना है ये आपको सोचना है। तो मैंने कहा ठीक हो गया। मैंने अपने चचा से वादा किया कि जिस बंदे ने मुझे बात की है मैं उसको ज़रूर रिस्पॉन्स करूँगी। और उसने जब मुझे कहा कि तुम तो क्रिश्चियन नहीं लगती हो, तुम तो बड़ी प्यारी हो, तो मैंने कहा कि मुझे लगता है कि क्रिश्चियन दुनिया के सबसे ज़्यादा खूबसूरत लोग होते हैं, तो आपको भी क्रिश्चियन होने की ज़रूरत है। तो क्यों क्रिश्चियन हैं हम? क्योंकि खुदावंद ने हमें अपने शाही काहिनों का फ़िरका बनाया है। तो हम मसीह की मसीह की कौम हैं, मसीह की उम्मत हैं, और जब हम अपने मसीहा को फॉलो करते हैं तो वो कितना ज़्यादा ईमान में, तालीम में और मोजिज़ात में कितना मज़बूत है। तो हमें अपनी ज़िंदगी में मज़बूती लाने की ज़रूरत है, ना कि हालात से, लोगों से डर के कमज़ोर होने की ज़रूरत है। तो लड़कियां होना फ़ख्र की बात है, कमज़ोरी या शर्मिंदगी की बात नहीं है और डरने की बात नहीं है। लड़की, अगर आप एक लड़की को पढ़ाते हैं, अगर एक औरत कामयाब होती है तो उससे नस्लें कामयाब होती हैं, और अगर एक मर्द तो वो सिर्फ अपने लिए कामयाब है। तो इसलिए अगर आप अपनी बेटियों को ये कॉन्फिडेंस दें, ये एतमाद दें कि आप कर सकती हैं, हम आपके साथ हैं, तो वो बहुत आगे जा सकती हैं। और बेटियों पर ये ज़िम्मेदारी है कि वो कभी गिरे ना, कभी किसी के सामने ना गिरें, कभी ना झुकें, कभी हार, हालात से हार ना मानें, क्योंकि हालात तो बदलते रहेंगे, हमारा रवैया यकसा रहना चाहिए, हमें मज़बूत रहना चाहिए।
जी बिल्कुल नरगिस, आप इतनी खूबसूरत बातें कर रही हैं कि मैं बीच में आपको इंटरप्ट भी नहीं कर, करती, कहीं पे आपको रोकना भी अगर चाह रही हूँ तो मैं नहीं रोक पा रही कि आप इतना अच्छा बोल रही हैं। तो इन्हीं बातों को आगे बढ़ाते हुए आप मसीही औरत को एक लीडरशिप रोल में कैसे देखती हैं?
ये अगेन एक बहुत ज़्यादा हार्ड किस्म का क्वेश्चन है, क्योंकि अगर मैं सेमिनरी के तौर पर देखूं तो चर्च मुझे इजाज़त नहीं देता कि मैं पादरी के तौर पर, जैसे दूसरे पादरी हैं, पादरी साहिबान जब तालीम हासिल करके आते हैं तो वो पादरी बन जाते हैं, तो ये शायद मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है, लेकिन कुछ चर्चेज़ ने ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया भी है कि वो खुदा की खादमाएँ कुछ चर्चेज़ में खिदमत कर रही हैं। तो इसको इसको भी मैंने अपनी कमज़ोरी नहीं समझा, मैंने नहीं समझा कि अगर मैं पादरी नहीं बनूंगी तो मैं खिदमत नहीं कर सकूँगी। और भी बहुत सारी खिदमत के दरवाज़े हैं, जैसे डॉक्टर्स बनते हैं तो वो बहुत सारी फील्ड्स सेलेक्ट कर सकते हैं कि वो मैदे के डॉक्टर बनेंगे, दिमाग के बनेंगे, दिल के बनेंगे। तो ये सोच लें कि लीडर होने के लिए कोई टोपी पहनने की ज़रूरत नहीं है, आप तो ख़ुद अपने किरदार में लीडर हैं। जब माँ है तो वो बच्चे को गोद में लेती है और उसे सिखाती है, उसे तालीम देती है, तो वो एक लीडर माँ होती है जो एक लीडर तैयार कर रही होती है। फिर उसके बाद देखें कि जब आप बीइंग अ वुमन डिसीजंस लेती हैं, फ़ैसले लेती हैं कि मेरा बच्चा कौन से स्कूल में जाएगा, मेरा बच्चा कहाँ किस कॉलेज में जाएगा, मेरा बच्चा क्या फील्ड में जाएगा, तो आप लीडर के तौर पर फ़ैसले ले रही हैं। तो मत सोचें कि लीडर सिर्फ वही हैं जो बड़ी बड़ी सीटों पर बैठे हुए हैं, हर औरत लीडर है, क़यादत संभाल सकती है। हाँ, ऑर्गेनाइजेशन का लीडर होना, किसी इदारे का लीडर होना, किसी चर्च का लीडर होना चैलेंजिंग ज़रूर है, मुश्किल ज़रूर है, लेकिन अगर आप कोशिश करते रहेंगे तो ये लीडरशिप स्किल्स जो हैं वो आप में आती जाएंगी। एक बात याद रखें, मूसा की माँ ने उसे छुपा के रखा था तीन महीने, और जब तीन महीने बादशाह बादशाह के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ वो एक सादा सी औरत क़यादत कर रही थी अपने बच्चे को संभालने की, और वो उस लीडर को तैयार कर रही थी। जब उसको पानी में फेंकती है, पानी में निकालती है कि बादशाह की बेटी, फ़िरौन की बेटी उसको पकड़ ले, तो उसकी छोटी सी बहन मरियम, छोटी लड़की है लेकिन उसको देख रही थी कि मेरे भाई कहाँ बह के जा रहा है। और फिर जब मलका उसको शहज़ादी उठा लेती है, फ़िरौन की बेटी उसको उठा लेती है, तो फिर कहती है क्या मैं इसके लिए आया का इंतज़ाम करूँ? फ़िरौन की बेटी से, शहज़ादी से वो छोटी सी बहन मरियम कहती है कि क्या मैं इसके लिए आया का इंतज़ाम कर दूँ? और आया के लिए किसको बुला के लाती है? अपनी ही माँ को, मूसा की माँ को। मूसा की क़यादत में उसकी माँ और उसकी छोटी सी बहन, सादा सी औरतें कितना बड़ा किरदार अदा कर रही हैं। आज हम अगर मूसा को पाल रहे हैं, किसी यशवा को पाल रहे हैं, किसी खुदा के खादिम को पाल रहे हैं, तो आपकी क़यादत है जो तरबियत कर रही है। तो अपने आप को बताना है कि बीइंग अ वुमन मैं लीडर हूँ। मुझे नहीं सर्टिफिकेशन चाहिए, मुझे कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए कि मुझे कोई बंदा आके कहे तुम लीडर हो। हर औरत लीडर है, उसके अंदर खुदा ने ये खासियत रखी है कि वो ख़ानदान को लेके चलती है और उसकी रहनुमाई करती है। तो ये बस थोड़ा सा सोच को, लफ्ज़ों को कहना चाहिए कि मॉडिफाई करना है या फिर लफ्ज़ों को तरतीब देना है। हमें असल में मसला ये है कि शुरू से हम अपनी बच्चियों को कहते हैं ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਅਕਲ ही नहीं है, ਤੈਨੂੰ नहीं समझ आनी। हम अपनी बेटियों को बेवकूफ़ बताते हैं और जब बेटी किसी घर में शादी करके जाती है, ससुराल वाले भी बताते हैं ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਅਕਲ ही नहीं है, ਐ नहीं कर सकती। हम खुद अपनी औरत को बेवकूफ़ औरत बनाने की कोशिश कर रहे हैं। याद रखें कि बाइबल की औरत बिजनेस वुमन है, कारोबारी औरत है। बाइबल की औरत अदालत करती है, बाइबल की औरत जंग लड़ती है, बाइबल की औरत नबिया है, खुदा के पैगाम को कौमों को बताती है। और हम अपनी औरतों को क्या कर रहे हैं? हम उनको बता रहे हैं कि वो बेवकूफ़ हैं। ना करें ऐसा। हमें अपनी औरतों को बताना है कि वो ख़ानदान को संभाल सकती हैं, वो आपके ख़ानदान को पाल सकती हैं। और being a husband, being a brother, being a father, बाप होते हुए, भाई होते हुए, शौहर होते हुए अपनी वाइफ को कहें, अपनी घर की औरत को कहें कि आप उसके साथ हैं, उसे हिम्मत करनी है, वो लीडर है। बस ये हमें अपनी औरत को बताना है कि वो लीडर है।
जी बिल्कुल नाजरीन, जैसा कि आप नरगिस की बातें सुन रहे हैं, यकीनन स्पेशली जो मेरी बेटियां हैं, जो बहनें हैं, जो माएँ हैं, वो आज के इन बातों से यकीनन बहुत ज़्यादा उनको इनकरेजमेंट मिलेगी, उनको इंस्पिरेशन मिलेगी कि हर ख़ातून एक बेहतरीन लीडर है, भले वो किसी भी रोल में है।
उसको किसी भी किस्म के सर्टिफिकेट की, किसी भी किस्म के लेबल की ज़रूरत नहीं है, किसी भी ट्रॉफ़ी की ज़रूरत नहीं है। हर औरत एक अच्छी ख़ातून भी है और एक बेहतरीन लीडर है। तो नरगिस, जैसा कि हमारे पास टाइम बहुत कम है, सिर्फ ये पच्चीस मिनट का हमारा इंटरव्यू होता है। आप की तरह बहुत सी जिन भी खातून को मैं बुलाती हूँ तो वो एक बेहतरीन लीडर के सामने लीडर के तौर पर सामने आती हैं। तो मैं हमेशा यही अपने नाज़रीन से कहती हूँ कि मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त होता है, जब हम बातें करते हैं तो बहुत सी खूबसूरत बातें, बहुत सी हमारी ज़िंदगियों के ऐसे पहलू होते हैं जिनके बारे में बहुत दफ़ा हम लोगों ने बात भी नहीं की होती, तो वो जब सामने आते हैं तो दिल करता है कि उसके बारे में और जानें और बात करते रहें। तो लेकिन हमारे पास वक्त कम है, तो मैं चाहूँगी कि आपकी इतनी इंस्पायरिंग लाइफ है, आपकी जो जद्दोजहद है, जो स्ट्रगल है, वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो आ, कि किसी से भी आप बात करेंगी तो मेरा ख्याल है कि वो मुतासर हुए बगैर नहीं रहेगा। तो मैं चाहती हूँ कि हमारी जो नौजवान क्रिश्चियन बच्चियाँ हैं, जो मेजॉरिटी के स्कूल्स में जाती हैं, वर्क प्लेसेस पे जाती हैं, किसी ट्रेनिंग सेंटर में जा रही हैं, अगर उनको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना है या किसी भी वजह से वो हिम्मत हार जाती हैं, तो मैं चाहती हूँ कि इसी तरीके से जैसे आप अपनी आप अपनी लाइफ में सारे हर्डल्स को पार करते हुए आगे बढ़ती रही और एक खूबसूरत औरत के तौर पर, माँ के तौर पे, एक लीडर के तौर पे सामने आई हैं, तो इन बच्चियों को भी पैगाम दें कि उन्होंने अपनी लाइफ को, अपनी जद्दोजहद को किस तरीके से जो है वो आ, करना है और आगे बढ़ना है।
मैं एक चीज़ से बस बताऊंगी कि बी सी डी तीन वर्ड्स हैं ना, बी और सी और डी। बी है आपकी बर्थ और सी को भी खामोश कर देते हैं, डी है आपकी डेथ, है ना। बर्थ और डेथ के बीच में एक लाइन होती है, वो है सी। सी एक टाइम पीरियड है ना, एक सी है। सी का मतलब है चॉइस, सी का मतलब है क्राइस्ट, सी का मतलब है सेंटर। अगर आपकी लाइफ का सेंटर खुदावंद यसु मसीह है तो फिर आपको कुछ गलत फैसला आप नहीं कर सकते हैं। फिर आपकी चॉइस भी खुदावंद यसु मसीह है, क्योंकि फिर आप सोच सकते हैं कि जो मसीहा को पसंद होगा वही करेंगे। जिससे हम प्यार करते हैं हम उसी की ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं, हम उसको खुश करना चाहते हैं। तो अगर आपकी पहली चॉइस, आपका, आपकी लाइफ का सेंटर अगर खुदावंद यसु मसीह है, क्राइस्ट है, तो फिर लाइफ ठीक है, फिर डेथ तक जाते जाते आप कुछ बन जाएंगे। लेकिन अगर लाइफ का सेंटर क्राइस्ट नहीं है, लाइफ में अगर मसीहा आपकी ज़िंदगी का मरकज़ नहीं है, खुदावंद यसु मसीह आपकी ज़िंदगी का मरकज़ नहीं है, तो फिर आप ख़तरे में हैं। फिर बहुत सारे लोग, भेड़िए, बहुत सारे जंगली जानवर हमें पकड़ सकते हैं, हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। और हमारी चॉइस अगर दुनिया की चीज़ें हैं, हर शख्स चाहता है गाड़ी हो, घर हो, अच्छी नौकरी हो, सब कुछ हो, लेकिन याद रखें कि खुदावंद के कलाम में लिखा है, पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो ये सारी चीज़ें तुमको मिलती जाएंगी। मैं आपके सामने ये वो शख्स कह रहा है या वो औरत कह रही है जिसने खुदावंद को टच किया है, जो छू के देखा है कि खुदा है, और वो खुदा कहता है कि अगर मुझे तुम पहले चुन लोगे तो ये सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा।
तो हम क्या करते हैं, हम खुदा को तो साइड पे रख देते हैं किसी टेबल के नीचे या किसी बाइबल को भी हम ऐसे किसी साइड पे रख देते हैं। तो हम खुदा को साइड पे रख देते हैं और अपने आप को सेंटर बना लेते हैं और हम अपनी मर्ज़ी, अपनी ख्वाहिश, मैं ये चाहती हूँ, मैं ये पाना चाहती हूँ, मैं ये करना चाहती हूँ, खुद को सेंटर बना लेते हैं। तो जब खुद को सेंटर बनाते हैं तो फिर हमें अपना आप ही नज़र आता है। फिर हम चोरी भी करते हैं, धोखा भी देते हैं, बेईमानी भी करते हैं। क्यों? क्योंकि हम अपने आप को देख रहे हैं कि आगे कैसे बढ़ना है। तो याद रखें कि बर्थ के बाद डेथ भी है। डेथ हमें बताती है कि वो अल्टीमेट है, हमें आखिर में कहीं जाना है खुदा के पास। तो डेथ हमें ये सिखाती है, हमें ये खौफ भी देती है, ये चीज़ समझ भी देती है कि अगर डेथ चाहते हो कि आखिर में दोबारा ना मरो, मतलब कि खुदावंद की बादशाही में जाना है, खुदा की हजूरी में अगर अच्छी जगह पर जाना है, तो फिर ये जो टाइम पीरियड है ना लाइफ और बर्थ और डेथ के बीच में, इसको अच्छे से गुजारना है। और हर वक्त जो भी करे, खुदा के कलाम में लिखा है जवान अपनी जवानी में खुश रह, लेकिन याद रख कि इन सारी बातों के लिए तुझे हिसाब में आना है। हर एक बात की अकाउंटेबिलिटी होगी, हर एक चीज़ का हिसाब होगा। जो कुछ हम कर रहे हैं, हमें कोई देखे या ना देखे, खुदावंद हमें देखता है। और जब खुदा देख रहा है, हमारे अच्छे और बुरे कामों का अजर भी देगा। मसीह खुदावंद ने कहा, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफ़िक देने के लिए अजर मेरे पास है। तो हमें रिवॉर्ड किससे चाहिए? खुदावंद से। और जब खुदावंद के पास हर एक चीज़ का इनाम है तो फिर मैं किसी और के पास कैसे जा सकती हूँ? तो किसी इंसान को अपना खुदा ना बनाएं, लोगों के सामने ना गिरें, हिम्मत ना हारें। जब भी टूटें, जब भी मुश्किल में आएँ, जब भी किसी मुसीबत में आएँ, खुदावंद को पुकारें और वो आपके लिए रास्ते बना देगा और आसानियाँ पैदा कर देगा। Thank you.
Ji, thank you so much Nargis, इतनी खूबसूरत बातों के लिए। आपकी जर्नी बहुत खूबसूरत है। खुदावंद आपको और ज़्यादा आपको ब्लेस करे। आप जो भी लोगों को हेल्प आउट कर रहे हैं उसमें खुदावंद आपके साथ हो, आपको और ज़्यादा इतना आपको फ्राहम करे कि आप और लोगों की भी मदद कर सकें। आपके टाइम के लिए बहुत थैंक यू सो मच. आपने इतना खूबसूरत मैसेज जो है वो लोगों को दिया है। यकीनन नाज़रीन, आपको आज नरगिस की बातें, नरगिस की जर्नी बहुत ही पसंद आई होगी और यकीनन बहुत सी मेरी हमारी बेटियां, हमारी जो माएँ हैं, हमारी जो बहनें हैं, उनको बहुत ज़्यादा इनकरेजमेंट मिलेगी। तो यकीनन नाज़रीन, मैं आज स्पेशली माओ से कहना चाहूँगी, जैसे कि नरगिस ने बताया कि हमारी बेटियों को इस तरीके से अपनी बेटियों की तालीम व तरबियत करें कि वो अपनी हर बात में खुदावंद को रखें, हर चीज़ में खुदावंद की मर्ज़ी को शामिल करें। सबसे पहले उसकी मर्ज़ी को रखें और फिर आगे जो भी काम करना है, जो भी ट्रेनिंग्स कर रही हैं, पढ़ रही हैं या जहाँ कहीं पर काम कर रही हैं, पहले जो है वो खुदा को आगे रखें, फिर जो है अपनी मर्ज़ी को उसमें शामिल करें कि जो खुदावंद की मर्ज़ी है उसी में हमारी मर्ज़ी है। नाज़रीन, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ है और बहुत सी अच्छी और भी बहुत सी बातों को लेके हम दोबारा किसी टाइम नरगिस को दावत देंगे और इस तरह की खूबसूरत बातें करेंगे। देखते रहें Sanjha Pakistan.